अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. हमारा आज का टॉपिक है सेल स्ट्रक्चर ऑफ fungi. इससे पहले हमने लास्ट वीडियो में fungi का इंट्रोडक्शन पढ़ा था। आज हम देखेंगे कि fungi का सेल स्ट्रक्चर कैसा होता है। fungi का जो सेल है ना, वो बेसिकली कंसिस्ट करता है टू पार्ट्स पे। एक तो है सेल वॉल और सेकंड वन है प्रोटोप्लास्ट। अब सेल वॉल जो है हम पहले उसको स्टडी करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे कि प्रोटोप्लास्ट जो है इसके डिफरेंट पार्ट्स कौन से हैं। इसमें फॉर एग्जांपल आता है plasmalemma, vacuole, endoplasmic reticulum, mitochondria, Golgi bodies, cytoplasmic bodies, nucleus and ribosomes. पहले हम बात करेंगे सेल वॉल की। आपको पता है fungi की सेल वॉल बेसिकली बनी होती है काइटन की, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिनमें सेलुलोज जो है वो प्रेजेंट हो सकता है। सेल वॉल में आपने जस्ट ये याद रखना है कि सेल वॉल बनी किसकी होती है, काइटन की। सेकंड प्लाज्मा लीमा की हम बात करते हैं। प्लाज्मा लीमा आपको पता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के लिए हम ये वर्ड यूज़ करते हैं। Plasma membrane basically double membrane है, ठीक है, जिसमें ना इसे, इसमें जो स्ट्रक्चर है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का fungi में, वो बेसिकली यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल को फॉलो कर रहा है। प्रोटीन लेयर्स जो है ना वो सेपरेटेड हैं लिपिड बाई लेयर से। नेक्स्ट हम बात करते हैं वैक्यूल की। वैक्यूल आपको बेसिकली पता है स्टोरेज स्ट्रक्चर है, ठीक है। कुछ ऐसे fungi हैं जिनमें वैक्यूल होता ही नहीं, कुछ ऐसे fungi हैं जिनमें एक ही लार्ज वैक्यूल होता है, जबकि कुछ ऐसे fungi हैं जिनमें स्मॉल वैक्यूल्स प्रेजेंट हो सकते हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें तो वो वेल डेवलप्ड होता है इनमें, ठीक है, और कनेक्टेड होता है राइबोसोम्स के साथ, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया अबंडेंट होते हैं fungi में। माइटोकॉन्ड्रिया जो है इनकी जो मेम्ब्रेन है वो डबल डबल मेम्ब्रेन है, ठीक है, और जो आउटर लेयर है ना मेम्ब्रेन की वो कंटिन्यूस होती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ, यानी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जाके मिली होती है। गोल्जी बॉडीज इनमें बहुत कम होती हैं, अगर प्रेजेंट हों तो रॉड्स की फॉर्म में या फ्लैट सिस्टर्नी की फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं। साइटोप्लाज्मिक बॉडीज़ या साइटोप्लाज्मिक माइक्रोट्यूब्यूल्स की बात करें तो वो सारे साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होती हैं। फंक्शन उनके क्या हैं? साइटोप्लाज्मिक माइक्रोट्यूब्यूल्स के दो फंक्शन हैं। एक तो ये मूवमेंट अलाउ करती हैं, साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट, और दूसरा सेल शेप को मेंटेन रखती हैं, यानी साइटोप्लाज्मिक कॉन्टेंट्स को मूव करने में हेल्प करती हैं और सेल शेप को मेंटेन रखती हैं। साइटोप्लाज्मिक माइक्रोट्यूब्यूल्स में ना राउंड और ओवल शेप्ड बॉडीज़ होती हैं, उन्हें हम कहते हैं माइक्रो बॉडीज़। माइक्रो बॉडीज़ जो है ना ये बेसिकली प्रिकर्सर्स हैं पेरोक्सिसोम्स के। पेरोक्सिसोम्स जो हैं ये स्पेसिफिक ऑर्गेनेलिस हैं, ठीक है।
उसके बाद राइबोसोम्स। राइबोसोम्स आपको पता है प्रोटीन मैन्युफैक्चरिंग की फैक्ट्री है, ठीक है। अब ये दो तरह से प्रेजेंट हो सकते हैं, या तो साइटोप्लाज्म में फ्रीली प्रेजेंट होंगे या फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ एसोसिएट होंगे। न्यूक्लियस की बात करें तो इनमें ट्रू न्यूक्लियस होता है, जो हमने लास्ट लेक्चर में भी बात की थी कि ट्रू न्यूक्लियस कौन सा होता है, जिसके गिर्द क्या होती है, न्यूक्लियर इन्वेलप होती है। न्यूक्लियोलस में सिर्फ आरएनए प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये था हमारा सेल स्ट्रक्चर fungi का आज का लेक्चर। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम फंगल टिश्यूज़ पे बात करेंगे।